जन्माध्यस्य भागवत नो प्रारंद जन्म शब्द दिधयो जो भागवत नो पेलो शलो पेलो शब्द जन्म अने भागवत नो अंतिम शब्द परम नामसंकिर्दनम्यस्य स्वर्वपाप प्रणाशनम् प्रणामो दुख्षमनस्तम् नमामी हरिम्परम तो ये भागवत के यात्रा जन्म से परम्तत्वतक पहुँचने की यात्रा है ज़ अक्षर थी भागवत नो प्रारंब धो ज़ अक्षर ए दग्धता वाचक छे निशेद छेगे कोई पन शास्त्रकार, कोई पन ग्रंथकार, ग्रंथनी रचना करता पहला ज़ अक्षर थी प्रारंब नो करे कारण के दग्धता वाचक छे पन व्यासजी ये ज़ थी प्रारंब करे कारण के व्यासजी ना रदेमा दग्धता छे जिम गोपियों ना रदेमा दग्धता हती तो त्यां पन जधी प्रारम गथ है अईया पन जधी प्रारम गथ है जन्माध्यस्य यतह ये ब्रह्म सुत्र का दूसरा सुत्र है जिससे भागवत का प्रारम गुआ ब्रह्म सुत्र का प्रथम सुत्र पहला सुत्र अथातो ब्रह्म जिग्यासा नारच जी ने भक्ति सुत्र का जो प्रारम गथ है तूनों ने बताई अथातो ब्रह्म जिग्यासा व्यास जी ने ब्रह्म सुत्र का प्रथम सुत्र अथातो ब्रह्म जिग्यासा तो ये भागवत उसका प्रारंब दूसरे मंत्र से हो रहा है जन्माद्यस्य यतहँ मतलब पहले जिग्यासा हो तो भागवत में आके बैठो नहीं तो आने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि ये परम की बात है जिग्यासा पच्छीनवा लेवल छे जिग्यासा हो तो कथा मावी ने बेशो तो कथा आनन्द आपशे कथा मावाना घणा घणा प्रयोजन हो जो कोई कथा आदी से श्रवन करता है कोई व्याधी से श्रवन करता है भाईया ये तो कल्प तरू है अन्ने कल्प व्रुक्षनी छाओं मा बेशे तो जेना जे मन रो तो ये पूरा थी जाए गणा तो ये बहु सगा वाड़ाने बहु आऊ से तो दिक्रीना लगने थी जैसे एक वार तो ये वुन कथमा नक्की थी क्यों ले समाज आई वो या खो तो मेड पड़ी क्यो आरी बात तो ये तो कल्प ब्रुक्ष है जो मनोर्द लेके आओगे वो पूरा हो जाएगा तो कोई आदी ने दूर करवा माटे आवे कोई व्यादी ने दूर करवा माटे आवे कोई धी से आता है धी यानि बुद्धी से देखने के लिए देखके तो आएं कैसा चल रहा है सब गणा स्रियाइडियों बहु फरता होई जाएं जो आमाटे चलो जोई ने आवे आमदा आदमा कथा तो करे जैसू थाई छे तो कोई बुद्धी ती आवे जो आमाटे आम वह तु नजर करी ने वह आए जाए फोटाव पाडी में तो कोई धी ती आवे कोई व्याधी ती आवे कोई आधी ती आवे कोई विधी ती आवे दादी कहीं किया बाब दादा कहीं किया भागवत सांबड़ जे एना थे मुपती मड़ी जाए छे तो कोई विधी ती आवे छे कोई लोकान बुद्धी थी आवी ने बेशे छे व्यवहार माटे अब इपरिवार नोचे जवू तो पड़ छे नहीं जैये तो सारू नहीं लागया व्यवहार साचवा माटे गणा लोको आउता हुआ अब इउमेश्वाई वेद वेद परिवार छे अब हमेश्वाई जवू अब आपने बदा सगा संबन्दे तो मोडू तो देखाड़ू पड़े ने तो अच्छा नहीं लगेगा जी आपने दिया नहीं आवे देवहार अन्य घणा पचिये वाओ आवी जाए अन्य आवी ने आम मोडू देखाड़ी जाए अब हमें उनकी नजर में आना है या इनकी नजर में आना है वो हमें सोचना किसकी नजरों में आना है किस वज़े से हम यहां पे बेठे हैं वो सोयम सोचוז हैं कि नजर मा आवह माटे के हां व्यवार सच्वाए गियो तो इनजर मा आउँ छे आ नजर मा आई वा तो आजे आई वा काले उत्री हं जशू एक और आमनी नजर मा आवे याने ठाकोडनी नजर मा पच्छी क्या आई उतर सुनी फिर देखो तो किसकी नजर में आना तो कथा मा आवानू अलग-अलग प्रेवजन पन जिग्या सा आप बीजा सुत्र थी भागवत नो प्रारम बथाई छे कहवाई छे विद्यावताम भागवते परिक्षा विद्यार्तियों नी परिक्षा मोटा-मोटा ज्यानियों नी परिक्षा आप भागवत मा थाई छे शस्त्रों की परिक्षा युद्ध में होती है विद्यागी परिक्षा भागवत से होती है विपत्ति काले ग्रहीनी परिक्षा ग्रहीनी स्रिष्ट ग्रहीनी ये परिक्षा विपत्तीना समेमा थाई कि इ विपत्तीना समेमा घर ने केविर ते साचवे छे केवी ते मोटिवेट करें छे बाड़कों ने बदा पतीन बदें परिवार वाड़ा ने तो विपत्तिकाले ग्रहीनी परिक्षा कहा जाता है कि आपत्तिकाले परखिये चारी धीरज धर्म मित्र और नारी आपत्तिकाले परखिये चारी यह आपत्ति काल्मा चार्णी परिक्षा थाए धीरज धरम तम्हें द्रड़ता रही के पच्छी डग मगाई गया धीरज धरम मित्र और नारिमा तो विद्यावताम भागवते परिक्षा परमहंसोनी सहीता जिग्यासा साथे आकथा मावी ने बेसो एटले बीजा सुत्य थी अश्यमद भागवतन परारम बढ़लो जन्मा ध्यस्य यता जो समस्त जन्म आदी से निब्रुत है उसने जन्म लिया कहां ब्रज में देखिए एक बड़ा विशिष्ट भाव मैं यहाँ पर प्रकट कर रहा हूं एक विशिष्ट व्याक्या प्रथम शिलोक ने इम तो आमा आविव सत्यम परम भी महीं स्पष्ट आमा कहूं नथी कि आश्यलोक कृष्ण परग छे पन आ शत्यम परम पदती समझाए छे कि आश्यलोक कोना माटे लखायो छे व्यास जी ये भले आम स्पेसिफाई नथी करियो के कृष्ण के राम के शिव पर शास्त्रों द्वारा आपड़े समझी शकिये जेम कारहाग्र मा जारे भगवान नो प्रागेट्य थयो अरधरात्री ना समय मा ए समय देवताव भगवान नी गर्भस्तुती करवा माटे आवया अने त्यारे शू कहीने भगवान नो संबोधन करियो सत्य प्रतम, सत्य परम्ति, सत्यम सत्यात्मकं, शर्णम प्रपन्न, सत्य स्वरूफ ए कृष्ण गोपाल ए बदा नाम तो पची थया पस वूती पहला भगवान केवा चे सत्य भगवान नो नाम चे तो सत्य थी ए कारहा गरमा चे भगवान नो जन्मत हयो ए सत्य थी एमनो संबोधन करियो ए वात्ती समझाए चे कि आ सत्यम परम एटले इकृष्ण माटेज अहिया शब्दवापरायोच कारण के कृष्ण भूवा चे गह शब्दण श्य निव्रतिवा चे गह तो यो रेक्यम परब्रम कृष्ण इत्य भी धी यते ए परब्रम ए कृष्ण इस सत्य सुरूप छे इस सत्य अनुध्यान इटले आपड़े आप रथम श्यलोक ने कृष्ण परक आनो अर्थ करेशो तो जो जन्दमादी से रहित है उसने जन्दम लिया कहां तो काराग्र में तो वसुदेव देवगी के आगे चतरुपी रूप से दर्शन दे रहे हैं लेकिन यशुदाजी के वहां तो प्रौपर गर्भु से जन्दम लिया तो जे अजन्माच एणे जन्मलिदो एवा सत्यशि क्रिष्ण जेनाथी ब्रह्माण्ड नो जन्मध आए छे जन्माद्यसिया जन्मा आकाशास्या यसे महाप्रभुजी तो सुबोद्री जी माँ के जेनाथी आकाशनो जन्मत हे एवां अर्थ मुख्य बतागे कि ये बढ़ाना जन्मेता जह, एने जन्मलिधो, जन्माद्यस्य जन्माद यस्य यतोन वयाद इतरतः अन्वयाद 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 इतरतः अर्थेशू इतिपदार्थेशू अभिता जानाती इतिअभिज्यः जो सब कुछ जानता है उससे कोई बात छुपी नहीं है पूतना विश लगा के आई पर वो जान गए बले संदर रूप धारण करके आ रिये जाने साक्षात लक्षमी जी आवी रहा छे एवा दर्शन बढ़ा ने थाया पर वो सब जान गया जार चार थेशू भिज्यस्वरार सब कुछ जानने वाला कया भाव थी तमें इमनी पूजा करो चो सेवा करो चो कया भाव थी ब्रत करो चो वो मस्का पॉलिस उनके आगे नी चलेगा वो सब जानता है तेरे पीछे का भाव क्या है गणा लोगों नी आम पूनम भरवा जाए नाद दवरा के दर पूनम इमारे जवान नो गया यही बद्धू जाने छे तू सुका महीं आवे छे आपनी पासे कोई स्वार्थी व्यक पॉलिस उनके आगे नहीं चलेगी आ कारण्थी घणालों को ब्रत करें आ बुदुवार करें ना शनीवार करें ना गुरुवार करें चार्थेश्व वो सब जानता है किस भाव से तुम कर रहे हैं उनके आगे कुछ छुपा नहीं है स्वराट जो स्वयम प्रकाश है कांती थी अंधारामा जे गोपियो माखन छाच छुपावी ने रागती तो पोता ना वपुनी कांती ना तेज थी ए अंधारामा छुपाएला माखन ने गोती लेता जे दिव्य मनियों एधारन करता ए मनियों ना प्रकाश थी अंधारामा छुपाएलो माखन ने गोती देता एवा स्वराट एवा एशिक्रिष्ण तेने ब्रह्म रदाय आधि कवये ब्रह्म रदाय आधि कवये ब्रह्म वन लीला अंतरकत जे वन भोजन भगवाने करयों और एव वन भोजन अंतरकत ज्यारे ब्रह्मा जीने रदय कवये जे एने शंशे थयो तो ब्रह्मा जीना बधा कवये ने दूर करवा वाड़ा एवा भगवान एवाशी क्रिश्चन तेने ब्रह्म रदाय आधी कवए यह पोतानी सुरुष्टी नोजे मोह थयो तो पोते पोताना श्रीयंग माति स्विष्टी प्रगट करीने पुदाना धामना दर्शंकरावीने जे ब्रह्म्धा जीना रदयमा थे लोग कवैने जने दूर करेऊ एवाशी क्रिश्ण बड़े बड़े रुशी मुनी लोग जिनकी लीलाओं को समझनी पाते एसे कृष्ण एसेसी लीलाएं रास लीला चीर हरन लीला माखन चोरी करे छे रास रमे छे माटी खाये छे वस्त्रोंनु हरन करे छे बड़ा चक्करमाविगा शुकरी रहा छे बड़े बड़े लोग जिसको समझनी पाते मुहियन्ती सबको मोहित करने वाले एसेसी कृष्ण तेजो वारी मृदाम यथा विनिमयो देगे प्रभु ने ब्रज में तीन तीन चीजों को शुद्द किया तेजो जो ब्रज में तेज आग दावा नल को पी गए ये वो दावा नल फाट हो अन्यावे आम मोडू खोली देदू हा अन्य बधी दावा नल पिये छे सखाव वा ए सब आखे बंद करो बधा ये आखो बंद करी पोलो मन सुको आम आखो बंद करी पर आम जुवे जैने मैया ये सोई पूछे के तुमारा लालानू ध्यान बधू दावा नल पिये छे आग पी गए अरे लाला ये का कर रहो है का कचुनी अरे तु आग पी रहो है अरे तो तुम सबन के रक्षा के लिए अरे पर तो ऐसे आग पीए अभी मैं जाके महिया को पूँ कि तेरो छोरा मेरे से नहीं संबलेगो मैं तेरी जवाबदारी न अवी मन्सु को पोचे है नहीं पिला आप होगी कियते हैं अगय अश्यदार जी के पाल मैया दूद्र पीनो ए ने थोड़ो गरम दूद लियाईगी हाँ भी लाओ लाला और मैया थोड़ो गरम सुन्दर गईया को दूद लेके आई थोड़ो सो हाथ थोड़ो गरम कियो हा थोड़ों काम आम उपर नीचे करी ना नहीं आम उपर नीचे करी लोगे दूदों ने इज़ागोई ने वह पता ठाकुरजी ने बहु गम है नहीं तो दूद ने ठंडु ए पाणी नी परात मा मुपी दिदू ने ठंडु थी जाए नीचे थी ठंडु ने उपर गरम बाद थी ठंडु गई रोगे पाणी वह पाणी यह तो बहुत गरम है मेरो जीब जल जायागों मुझ जल जायागों नेक थोड़ों ठंडु कर दे